हेलो दोस्तों, कैसे हो? स्वागत है आपका my study Dost YouTube channel पर। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Airforce का प्रीवियस क्वेश्चन पेपर, जो कि था आपका 2019 september बैच का। यहाँ मैंने सभी शिफ्ट से आपसे क्वेश्चन रखे हैं, तो जो भी आपका स्कोर हो 20 आउट ऑफ अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। इससे पहले मैंने आपको पार्ट वन करा दिया है, ये आपका पार्ट टू है। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, he saw dash turning the keys. My आएगा, मी आएगा, द आएगा, आई आएगा। वीडियो पॉज करिए और इसका राइट आंसर सोचिए क्या हो सकता है। वीडियो पॉज कर लीजिए। तो I hope सभी ने इसका राइट आंसर लगा लिया होगा। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो option number B will be right. हम यहाँ मी का यूज़ करेंगे, तो इसका राइट क्या होगा? He saw me turning the keys. I hope आप इस क्वेश्चन को ढंग से समझ गए होंगे। चलते हैं इसके कॉन्सेप्ट की तरफ। इसका कॉन्सेप्ट क्या है देखिए, जब भी आपको जीरंड दे, क्या दे, जीरंड दे, तो जीरंड के बाद अगर आपको दिख रहा है नाउन, तो हम जीरंड से पहले नाउन या प्रोनाउन का ऑब्जेक्टिव केस यूज़ में लेंगे। आप हमेशा याद रखना मैं क्या बोल रहा हूँ, जब भी आपको जीरंड दे, जीरंड यानी मेन वर्ब में क्या लग रही हो, आईएनजी लग रही हो। अगर जीरंड के बाद नाउन दे रखा है तो हम जीरंड से पहले नाउन या प्रोनाउन की ऑब्जेक्टिव केस यूज़ में लेंगे। अब देखिए क्वेश्चन में ये दे रखा आपको जीरंड टर्निंग, मेन वर्ब में क्या लग रही है, आईएनजी लग रही है। इसके बाद क्या दे रखा है, नाउन दे रखा है the keys. तो इससे पहले हम किसका यूज करेंगे, ऑब्जेक्टिव केस का यूज करेंगे। I hope आप इस कॉन्सेप्ट को ढंग से समझ गए होंगे। इसी से मिलता जुलता एक और कॉन्सेप्ट है, आप उसको देखिए। जब भी आपको क्या दे, जीरंड दे, अगर जीरंड के बाद नाउन ना हो, मैं क्या बोल रहा हूँ, अगर आपको जीरंड दे और जीरंड के बाद क्या ना हो, नाउन ना हो, तो हम जीरंड से पहले ऑब्जेक्टिव केस का नहीं पजेसिव एडजेक्टिव का यूज़ करेंगे। किसका यूज़ करेंगे, पजेसिव एडजेक्टिव। मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ, जब भी आपको जीरंड दे, अगर जीरंड के बाद नाउन ना हो तो हम जीरंड से पहले पजेसिव एडजेक्टिव का यूज़ करेंगे। अगर यही क्वेश्चन ऐसे होता, ही सॉ डैश टर्निंग, यहाँ पर नाउन ना होता तो हम यहाँ माई का यूज़ करते। तो I hope आप इस कॉन्सेप्ट को ढंग से समझ गए होंगे। मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ, यदि आपको दे रखा है जीरंड यानी मेन वर्ब में आईएनजी, अगर नाउन है तो इससे पहले यानी जीरंड से पहले हम यूज़ करेंगे ऑब्जेक्टिव केस का। अगर नाउन नहीं है तो इससे पहले हम यूज़ करेंगे पजेसिव एडजेक्टिव का। I hope आप इस कॉन्सेप्ट को ढंग से समझ गए होंगे।
तो यही मेरा मेन मोटिव है प्रीवियस क्वेश्चन कराना, ताकि आपको पता चल सके कि किस टाइप के क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ कि आपको उनके पीछे का कॉन्सेप्ट पता चले और उनसे रिलेट करके नए नए कॉन्सेप्ट आपको पता चले। तो चलो डिस्कस करते हैं next question. Question number second है, I read Milton's poems, who is a great poet, no error. Video pause करिए और इसका राइट आंसर सोचिए क्या हो सकता है। सारे क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं जो Airforce exam में पूछे जा चुके हैं। तो वीडियो पॉज करिए और इसका राइट आंसर सोचिए क्या हो सकता है। तो बात करें इसके राइट आंसर की, तो ऑप्शन नंबर बी में एरर है। हम यहाँ मिल्टन्स पोएम का यूज़ नहीं करेंगे, पोएम्स ऑफ मिल्टन का यूज़ करेंगे, यानी वो वाला कॉन्सेप्ट अप्लाई करेंगे, ए और बी वाला। बी को लाते हैं पहले, ए को ले आते हैं बाद में। तो इसका करेक्ट क्या हुआ, द पोएम्स ऑफ मिल्टन, ये इसका करेक्ट होगा। क्यों करेक्ट होगा, इसके पीछे कॉन्सेप्ट छिपा हुआ है, लेके चलता हूँ इस कॉन्सेप्ट की तरफ। देखिए जब भी आपको हु दे, हु क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन है। जब भी आपको हु दे तो हु से पहले पॉजेसिव केस ऑफ वाला हम यूज़ करते हैं, जो अपॉस्ट्रॉफी एस होता है उसको हम यूज़ नहीं करते, जो ऑफ लगा के बनाते हैं उसको हम यूज़ करते हैं। आप हमेशा याद रखना, जब भी आपसे हु से पहले पॉजेसिव केस बनवाए तो हम अपॉस्ट्रॉफी एस वाला यूज़ नहीं करेंगे, ऑफ वाला यूज़ करेंगे। आप हमेशा याद रखना। और अगर आपको इसमें एरर नहीं करनी, देखिए या फिर तो आप इसको सही कर लीजिए या फिर आप हु को सही कर लीजिए, ऑप्शन नंबर बी में ही एरर रहने वाला है, या फिर आप हु को काट के विच कर लीजिए। तो इसका करेक्ट क्या हो जाएगा, I read Milton's poems which is a great poet. तो आप, आपकी मर्जी है कैसे भी कर लीजिए, या फिर तो आप हु को काट के विच कर लीजिए, या फिर आप हु को रहने दीजिए और मिल्टन्स पोएम है चेंज कर लीजिए, द पोएम्स ऑफ मिल्टन कर लीजिए, आपकी मर्जी है कैसे भी कर लीजिए। हम विच से पहले जो पॉजेसिव केस है वो अपॉस्ट्रॉफी एस वाला यूज़ करते हैं और हु से पहले हम पॉजेसिव केस ऑफ वाला यूज़ करते हैं। तो आपकी मर्जी है कैसे भी कर लीजिए, मिल्टन्स पोएम्स को रहने दीजिए या विच कर लीजिए, या हु को रहने दीजिए, द पोएम्स ऑफ मिल्टन कर लीजिए। ऑप्शन नंबर बी में ही एरर रहने वाला है, आप कैसे भी कर लीजिए। डिस्कस करें आगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, आपसे सिनोनिम पूछा था लैसिट्यूड का क्या होता है, स्लगिशनेस होता है, डिप्रेशन होता है, स्टैग्नेशन होता है, डेलिकेसी होता है। वीडियो पॉज करिए और इसका राइट आंसर सोचिए क्या हो सकता है।
वीडियो पॉज कर लीजिए और आराम से सोचिए। मैंने तीन ऑप्शन एक्स्ट्रा में लिख दिए हैं क्योंकि आपको पता होगा एक वर्ड के कई सारे सिनोनिम एंटोनिम होते हैं। अगर आपको ऑप्शन ना दिखें तो आप अच्छा नहीं कर पाओगे, यानी आप कहीं किसी और का कुछ भी कर सकते हो। तो ऑप्शन देना कंपलसरी था चार, इसलिए मैंने यहाँ तीन ऑप्शन एक्स्ट्रा में रख दिए हैं ताकि आप मेन आंसर पे पहुँच सको। तो आई होप सभी ने इसका राइट आंसर लगा लिया होगा। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो option number A will be right, sluggishness. देखिए लेसिट्यूड इसका मतलब क्या होता है? थकावट, और स्लगिशनेस इसका मतलब भी क्या होता है? थकावट होता है। Option number A will be right. Discuss करें नेक्स्ट क्वेश्चन, डेजिकेटेड, इसका आपको सिनोनिम बताना है क्या होता है? ड्राई होता है, ड्रेन होता है, क्लियर होता है, फेड होता है। वीडियो पॉज करिए और इसका राइट आंसर सोचिए। आप एकदम ये सोचना कि मैं Airforce का एग्ज़ाम दे रहा हूँ, यानी मैं हॉल में बैठा हूँ जहाँ Airforce के कैंडिडेट बैठे हुए हैं एग्ज़ाम देने के लिए, मैं भी वहाँ बैठा हूँ और अपना Airforce का एग्ज़ाम दे रहा हूँ इंग्लिश का। तो वही थिंकिंग आपके दिमाग में आनी चाहिए कि इस वक्त मैं Airforce का एग्ज़ाम दे रहा हूँ। और आप इस पेपर को सॉल्व करने के बाद अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखे जाना कि आपका स्कोर कितना रहा इंग्लिश के पेपर में। तो आई होप सभी ने इसका राइट आंसर भी लगा लिया होगा। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो option number A will be right, dry, क्योंकि डेडिकेटेड इसका मतलब क्या होता है? सूखा, और ड्राई का मतलब भी क्या होता है? सूखा होता है। Option number A will be right. Discuss करें आगे। क्वेश्चन नंबर फाइव, आपको एंटोनिम बताना है एडमोनिश का। क्या होता है? कंडेम होता है, ब्लेस होता है, प्रेज होता है, कॉन्ग्रेचुलेट होता है। वीडियो पॉज करिए और इसका राइट आंसर सोचिए। आपको एंटोनिम बताना है एडमोनिश का। तो आई होप सभी ने इसका राइट आंसर लगा लिया होगा। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो देखिए एडमोनिश का मतलब क्या होता है? धिक्कारना, चेतावनी देना। बट इसके बात करें एंटोनिम की तो option number C will be right, praise. इसका मतलब क्या होता है? प्रशंसा करना। तो इसलिए ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट होगा। एडमोनिश मतलब होता है धिक्कारना और प्रेज का मतलब क्या होता है? प्रशंसा करना। डिस्कस करें आगे, option number C will be right. Antonym पूछा है आपसे अपरेंट का क्या होता है? एलिजिबल होता है, हिडन होता है, मिस्टीरियस होता है, रिमोट होता है। वीडियो पॉज करिए और इसका राइट आंसर सोचिए। एंटोनिम पूछा है आपसे।
तो आई होप सभी ने इसका राइट आंसर लगा लिया होगा। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो देखिए अपरेंट का मतलब क्या होता है? दृश्य, प्रकट। और बात करें इसके एंटोनिम की तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट होगा, हिडन। इसका मतलब क्या होता है? छुपा हुआ। तो अपरेंट का मतलब होता है दृश्य या प्रकट, पर बात करें हिडन की तो इसका मतलब होता है छुपा हुआ, इसलिए ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है। डिस्कस करें आगे। आपको प्रपोजिशन बतानी है कि कॉन्फिडेंट के बाद हम कौन सी प्रपोजिशन यूज़ करते हैं वो आपको बतानी है। पूरा क्वेश्चन तो मिला नहीं, बट जो कॉन्सेप्ट था वो मिल चुका है कि कॉन्फिडेंट के बाद हम कौन सी प्रपोजिशन यूज़ करने हैं वो आपको बतानी है, कौन सी प्रपोजिशन हम यूज़ करते हैं कॉन्फिडेंट के बाद। वीडियो पॉज करिए और इसका राइट आंसर सोचिए। तो आई होप सभी ने इसका राइट आंसर लगा लिया होगा। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो हम कॉन्फिडेंट के बाद प्रपोजिशन ऑफ का यूज़ करते हैं। डिस्कस करें क्वेश्चन नंबर एट, कॉन्ग्रेचुलेट। इसके बाद हम कौन सी प्रपोजिशन यूज़ करते हैं आपको बतानी है। वीडियो पॉज करिए और इसका राइट आंसर सोचिए। तो बात करें इसके राइट आंसर की, तो कॉन्ग्रेचुलेट के बाद हम प्रपोजिशन ऑन का यूज़ करते हैं। आप हमेशा याद रखना, कॉन्फिडेंट के बाद ऑफ का, कॉन्ग्रेचुलेट के बाद ऑन का। डिस्कस करें आगे। एक क्वेश्चन था, वेरी के साथ कौन सी डिग्री आती है? Positive degree, comparative degree, superlative degree. Video pause करिए और राइट आंसर सोचिए क्या हो सकता है। आपको बताना है वेरी के साथ हम कौन सी डिग्री यूज में लेते हैं। क्वेश्चन तो पूरा याद नहीं, बट जो उसमें कॉन्सेप्ट पूछा गया था वो यही था कि वेरी के साथ एग्जाम में या, या फिर तो एग्जामिनर ने सुपरलेटिव डिग्री दे रखी होगी, कंपैरेटिव दे रखी होगी, पॉजिटिव दे रखी होगी। कॉमन एरर से क्वेश्चन था, तो जिनको पता होगा कि वेरी के साथ हम कौन सी डिग्री यूज़ करते हैं वो इजीली इस क्वेश्चन तक पहुंच जाएंगे, इसके आंसर तक। तो वीडियो पॉज करिए और राइट आंसर सोचिए। तो आई होप सभी ने इसका राइट आंसर भी लगा लिया होगा। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो हम वेरी के साथ पॉजिटिव डिग्री का यूज़ करते हैं। आप हमेशा याद रखना, वेरी के साथ हम यूज़ करते हैं पॉजिटिव डिग्री का। एक और इसमें कॉन्सेप्ट छिपा हुआ है, देखिए एक होता है the plus very plus superlative degree. देखिए यहाँ हम यूज़ कर रहे हैं सुपरलेटिव डिग्री का वेरी के साथ, बट इससे पहले लगा हुआ है दा, यानी ये बनता है आपका टी वी एस और एक बनता है आपका एम टी एस, यानी much plus the plus superlative degree. तो देखिए वहाँ एग्जाम में दा नहीं दे रखा था, क्वेश्चन में दा नहीं दे रखा था, इसलिए हम वेरी के साथ पॉजिटिव डिग्री का यूज़ करेंगे। अगर दा दे रखा होगा तो हम यूज़ करेंगे सुपरलेटिव डिग्री का। डिस्कस करें आगे।
क्वेश्चन नंबर टेन है, I regard him my brother. इसमें फाइंड करिए कि इसमें क्या चीज़ एरर है। मैं यहाँ लिख देता हूँ ऐसे करके स्लैश नो एरर। तो बताइए, वीडियो पॉज कर लीजिए और राइट आंसर बताइए। ये क्वेश्चन पूरा नहीं है, बट इसमें एक और भी सेंटेंस था, वो याद नहीं स्टूडेंट्स को, इसलिए उन्होंने केवल केवल ये वाला क्वेश्चन लिखा है। तो इसी में एरर है, आप बताइए इसमें एरर कहाँ पर है। वीडियो पॉज कर लीजिए, क्योंकि आपको पता होगा हर किसी को क्वेश्चन याद नहीं रहता है, क्योंकि आपका ऑनलाइन एग्जाम होता है। तो जिन स्टूडेंट्स को क्वेश्चन याद रह जाते हैं वो शेयर कर देते हैं, तो वहीं से मैंने ये क्वेश्चन लिए हैं। तो I hope सभी ने इसका राइट आंसर भी लगा लिया होगा। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो देखिए यहाँ इस मतलब हिम के बाद हम एस का यूज़ करेंगे, क्योंकि मैंने आपको टॉप 200 की क्लास में ढंग से बताया हुआ है। मेंशन हो गया, डिस्क्राइब हो गया, ट्रीट हो गया, रिगार्ड हो गया, इनके बाद हम एस का यूज़ करते हैं। तो इसका करेक्ट क्या होगा, I regard him as my brother. तो हिम के बाद हम एस का यूज़ करेंगे। डिस्कस करें आगे। कैरी आउट, ये आपका ईडियम फ्रेज से क्वेश्चन है। कैरी आउट इसका मतलब क्या होता है, वीडियो पॉज करिए और राइट आंसर सोचिए। कैरी आउट का मतलब क्या होता है। तो I hope सभी ने इसका राइट आंसर भी लगा लिया होगा। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो देखिए कैरी आउट का मतलब होता है to do and complete some task, यानी किसी भी चीज़ को पूरा करना, उसको हम कैरी आउट बोलते हैं, किसी भी चीज़ को पूरा करना। तो डिस्कस करें क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। अगर आप इसका राइट आंसर एकदम देना चाहो तो लिख भी सकते हो कंप्लीट समथिंग या कंप्लीट अ टास्क, ये आपके करेक्ट आंसर हो जाएंगे। डिस्कस करें आगे। इन चारों में से करेक्ट स्पेलिंग कौन सी है, वीडियो पॉज करिए और राइट आंसर सोचिए। इन चारों में से करेक्ट स्पेलिंग कौन सी है बताइए, वीडियो पॉज कर लीजिए। तो I hope सभी ने इसका राइट आंसर लगा लिया होगा। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो option number B will be right, I N D E P E N D E N C E, यानी सभी में क्या आता है, ई ई ई आता है। तो आप हमेशा याद रखना इंडिपेंडेंस की स्पेलिंग क्या होती है, I N D E P E N D E N C E. Option number B will be right. Discuss करें क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सेरीमनी, इसकी स्पेलिंग क्या होती है, वीडियो पॉज करिए और राइट आंसर सोचिए क्या हो सकता है। इन चारों में से आपको करेक्ट स्पेलिंग बतानी है, वीडियो पॉज कर लीजिए। तो बात करें इसके राइट आंसर की, तो option number C will be right. Ceremony की स्पेलिंग होती है C E R E M O N Y. क्या होती है, C E R E M O N Y. Option number C will be right. Discuss करें आगे।
एक क्वेश्चन था, क्वेश्चन तो पूरा मिला नहीं, बट जो कॉन्सेप्ट था वो मिल चुका है। द फर्स्ट टू ये सही है, सही क्यों है, अगर गलत है तो गलत क्यों है। वीडियो पॉज करिए और राइट आंसर सोचिए। ये मैंने आपको टॉप 200 की क्लास में अच्छे से बताया हुआ है। वीडियो पॉज कर लीजिए। तो बात करें इसके राइट आंसर की, तो ऑप्शन नंबर इसमें है ही नहीं। देखिए ये एकदम करेक्ट लिखा हुआ है फर्स्ट टू। मैंने आपको ट्रिक से भी बताया था, ओ सी यानी ऑडी कार, वो क्या होते हैं ordinal number, first second third fourth, और सी क्या होते हैं कार्डिनल नंबर 1 2 3। तो सबसे पहले आता है का ऑर्डिनल नंबर यानी फर्स्ट सेकंड थर्ड, और उसके बाद हम किसका यूज़ करते हैं कार्डिनल नंबर का, यानी 1 2 3 4 5 6 इनका हम यूज़ करते हैं। तो एकदम करेक्ट है, पहले आया है ऑर्डिनल नंबर फर्स्ट, उसके बाद हमने यूज़ किया है कार्डिनल नंबर। एकदम करेक्ट सीक्वेंस है, तो इसमें कोई भी एरर नहीं है। तो आप हमेशा याद रखना, पहले आता है ओ, उसके बाद आता है सी, यानी ऑडी कार। ऑडी यानी first second third ordinal number, C cardinal number 1 2 3 4 5। इसलिए इसमें फर्स्ट टू एकदम करेक्ट दे रखा है। डिस्कस करें आगे। क्वेश्चन नंबर 15 है, ओल्डर के साथ हम किसका यूज़ करते हैं, टू का यूज़ करते हैं, देन का यूज़ करते हैं, फ्रॉम का यूज़ करते हैं, इन का यूज़ करते हैं। वीडियो पॉज करिए और राइट आंसर सोचिए क्या हो सकता है। ओल्डर के साथ हम किसका यूज़ करते हैं। तो आई होप सभी ने इसका राइट आंसर लगा लिया होगा। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो ओल्डर के साथ हम देन का यूज़ करते हैं। आप हमेशा याद रखना, ओल्डर के साथ हम यूज़ करते हैं देन का, और टू हम कब यूज़ करते हैं, जब बात की जाए एल्डर की। एल्डर के साथ हम यूज़ करते हैं टू का, और ओल्डर के साथ हम यूज़ करते हैं देन का। डिस्कस करें आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन वर्ड से, one who believes in many gods. Video pause करिए और राइट आंसर सोचिए क्या हो सकता है। One who believes in many gods का आपको वन वर्ड बताना है क्या होता है। तो बात करें इसके राइट आंसर की, तो क्या बोलते हैं, पॉलीथीस्ट। क्या बोलते हैं, पॉलीथीस्ट। मैं स्पेलिंग लिख देता हूँ, P O L Y T H E I S T, polytheist. Discuss करें आगे। A post with little work but high salary, इसका क्या होगा, वीडियो पॉज करिए और राइट आंसर सोचिए। ऐसी एक पोस्ट जिसमें काम तो हो कम बट सैलरी ज़्यादा मिले। हर कोई यही चाहता है कि काम तो कम करना पड़े, सैलरी अच्छी खासी मिल जाए, हर कोई यही चाहता है। तो बताइए इसके लिए हम कौन सा शब्द यूज़ में लेते हैं।
तो I hope सभी ने इसका राइट आंसर लगा लिया होगा। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो देखिए साइनक्योर बोलते हैं, क्या बोलते हैं? S I N E C U R E, S I N E C U R E. आप अपनी नोटबुक में नोट डाउन कर लीजिए साइनक्योर। डिस्कस करें आगे। आपको नाउन का, सॉरी वीक का आपको नाउन पूछा गया है, वीक का नाउन क्या होता है? वीडियो पॉज करिए और राइट आंसर सोचिए। वीक का आपको नाउन बताना है, वीक का नाउन क्या होगा। तो बात करें इसके राइट आंसर की, तो वीक का नाउन क्या होगा? वीकनेस होगा। क्या होगा? वीकनेस। वीकनेस क्या है? एक नाउन है। डिस्कस करें आगे। Question number 19, brother in law का प्लूरल क्या होगा? ये आपको सिंगुलर दे रखा है ब्रदर इन लॉ, इसका प्लूरल क्या होगा? वीडियो पॉज कर लीजिए और आराम से सोचिए। तो I hope सभी ने इसका राइट आंसर लगा लिया होगा। तो ब्रदर इन लॉ का प्लूरल क्या होता है? ब्रदर्स इन लॉ। क्या होता है? ब्रदर्स, यानी ब्रदर में क्या लगती है? एस लगती है, बाकी सब कुछ ऐसा रहता है। तो ब्रदर्स इन लॉ इसका करेक्ट होगा। डिस्कस करें आगे। She will come here on tomorrow, no error. Video pause करिए और राइट आंसर सोचिए क्या हो सकता है। वीडियो पॉज कर लीजिए। तो I hope सभी ने इसका राइट आंसर लगा लिया होगा। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो देखिए हम यहाँ ऑन का यूज़ नहीं करेंगे। देखिए यस्टरडे हो गया, टुमारो हो गया, इनसे पहले हम एट इन ऑन प्रपोजिशन का यूज़ नहीं करते। मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ, यस्टरडे हो गया, टुमारो हो गया, टुडे हो गया, इनसे पहले हम प्रपोजिशन एट इन ऑन का यूज़ नहीं करते, इसलिए हम, हम यहाँ से ऑन हटा देंगे। तो इसका करेक्ट क्या हुआ? She will come here tomorrow. I hope आप इस कॉन्सेप्ट को ढंग से समझ गए होंगे। तो भाई कैसी लगी आज की वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना। और एक इम्पोर्टेंट बात, हो सके तो वीडियो के नीचे एक शेयर का ऑप्शन होगा, वहाँ जाके सभी भाई लोग वीडियो को एक बार शेयर कर दीजिए, कहीं भी कर दीजिए, हर एक स्टूडेंट एक शेयर ज़रूर करना अगर वीडियो दिल से अच्छी लगी हो। तो मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.